नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आप लोगों का स्वागत है Tractor Learning Center से। तो आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों clutch pedal free play adjustment. तो इसमें हम तीन चीज़ें समझने वाले हैं दोस्तों। Clutch Pedal Free Play क्या होता है, क्लच पेडल को फ्री प्ले को एडजस्ट किस तरीके से किया जाता है, और Clutch Pedal Free Play अगर सही नहीं है तो क्या-क्या समस्याएं इसमें आ सकती है, वो चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दोस्तों कि Clutch Pedal Free Play क्या होता है। Clutch Pedal Free Play मतलब होता है दोस्तों कि यहाँ से आप देख सकते हैं ये जो होता है, ठीक है, अब ये जो आपको डिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये फ्री प्ले कहलाता है, ठीक है। यहाँ से जब मैं क्लच पेडल को दबाऊंगा तो क्लच डिसएंगेज होगा, लेकिन इतना जो डिस्टेंस रहेगा ये फ्री प्ले रहेगा। इसी को कहा जाता है क्लच पेडल का फ्री प्ले। और ये फ्री प्ले रिलीज बेयरिंग जो होता है अंदर क्लच क्लच असेंबली के पास रिलीज बेयरिंग और फिंगर के बीच का जो गैप ये कहलाता है, ठीक है। ये जो फ्री प्ले होता है दोस्तों एम एम में होता है। अलग-अलग कंपनी का फ्री प्ले जो होता है क्लच पेडल का फ्री प्ले वो अलग-अलग होता है। तो मेरे पास यहाँ पे न्यू हॉलैंड का ट्रैक्टर है, न्यू हॉलैंड बत्तीस तीस ये ट्रैक्टर है। तो इसमें फ्री प्ले जो होता है तीस से पैंतीस एम एम तक का रखा जाता है। तो ये जो फ्री प्ले है वो मैं आपको मेज़र करके दिखाऊंगा। इससे पहले इसका मेज़रिंग किस तरीके से करना है, इसमें मेज़र करने के लिए Clutch Pedal Free Play measure करने के लिए कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें एक स्केल चाहिए, ठीक है, एक स्केल चाहिए और एक मार्कर चाहिए इसको मेज़र करने के लिए। तो मैं आपको पास जाकर दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसको मेज़र करना है और एडजस्टमेंट इसका कहाँ से होता है। अगर ज़्यादा है तो क्या समस्याएं आती है, अगर कम है तो क्या समस्या होती है, तो वो इसके बारे में पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम Clutch Pedal Free Play किस तरीके से मेज़र किया जाता है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे एक लाइन खींच लेनी है इस तरीके से, ठीक है। अब क्लच पेडल को मुझे दबाना है, यहाँ पे ये सीधा होना चाहिए, क्लच पेडल को दबाना है, जितना फ्री प्ले है उतना उसको दबाना है, ज़्यादा नहीं दबाना है, ठीक है। इस तरीके से क्लच पेडल को दबाना है और यहाँ पे फिर से एक लाइन मार्कर से खींच लेनी है, ठीक है। अब आपको लाइन दिखाई दे रहे होंगे दोनों के दोनों, इन दोनों लाइन के बीच का जो डिस्टेंस है वो मेज़र कर लेना है स्केल की सहायता से, ठीक है। तो ये 25 एम एम तक आ रहा है दोस्तों, ठीक है, 25 एम एम तक है, ठीक है।
पच्चीस एम एम ये डिस्टेंस जो है वो मुझे मिल रहा है पच्चीस एम एम तक, ठीक है। तो ये जो फ्री प्ले है इसका कितना है, पच्चीस एम एम है। तो ये तीस से पैंतीस एम एम तक होना चाहिए। ये जो फ्री प्ले है दोस्तों ये कितना है, पच्चीस एम एम तक का है, ये तीस से पैंतीस एम एम तक का होना चाहिए। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा पाँच एम एम बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो हम इसको कहाँ से एडजस्टमेंट करते हैं वो चीज़ मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो इसको एडजस्टमेंट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे देखिए एक रॉड होती है जो क्लच क्लच पैडल से थ्रू आई है, ठीक है। और यहाँ पे अंदर की साइड में क्लच रहेगा, क्लच असेंबली रहेगा। तो इसका जैसा कनेक्शन कहाँ रहेगा, रिलीज बेयरिंग के साथ रहेगा इस फॉर्क का, ठीक है। तो वो क्या करेगा, फिंगर को दबाएगा तब क्लच एंगेज और डिसएंगेज होता है, ये चीज़ आपको पता है। तो यहाँ पे ये जो नट है ये दिखाई दे रहा है और ये जो रॉड रहेगा इस रॉड पे थ्रेड रहेंगे। जब मैं इस रॉड को बाहर निकालूंगा, मतलब ढीला करूंगा, तो Clutch Pedal Free Play बढ़ेगा और इस रॉड को मैं जब टाइट करूंगा तो Clutch Pedal Free Play कम होगा, ठीक है। तो इस नट को स्पैनर की सहायता से खोलना है, थोड़ा ढीला करना है इस नट को, जो चेक नट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और इस रॉड को थोड़ा सा मुझे क्या करना है, इसमें बढ़ाना है, तो इसको क्या करूँगा मैं, थोड़ा सा ढीला करूँगा, तो ये क्या हो जाएगा, सही तरीके से एडजस्टमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम Clutch Pedal Free Play को एडजस्ट कर सकते हैं। तो इस रॉड के थ्रू होता है ये, ये जो रहेगा ये हिस्सा हॉलो रहेगा, इसके अंदर ये थ्रेड के थ्रू ये रॉड जो होता है ये अंदर बाहर होता है। बस इस नट को मुझे ढीला करना है और जब हम सेट कर लेते हैं उसके बाद इस नट को टाइट कर, कर देना है, मतलब वो डिस्टर्ब नहीं होगा। इस तरीके से हम क्लच पेडल का फ्री प्ले एडजस्टमेंट करते हैं। दूसरी चीज़ है कि अब, अब मुझे समझना है कि अगर ये कम हो जाता है या फिर बहुत ज़्यादा हो जाता है तो ट्रैक्टर में क्या-क्या समस्याएं आती है या फिर क्लच में क्या समस्या होती है, इसके बारे में थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे है दोस्तों, अगर Clutch Pedal Free Play बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम रहेगा तो क्या होगा, जब मैं क्लच पेडल पे पैर रखूँगा तो वो बहुत जल्दी क्लच जो हो जाएगा डिसएंगेज हो जाएगा। और ज़्यादातर ऑपरेटर क्या करते हैं कि क्लच पेडल पे पैर रख के ट्रैक्टर को चलाते हैं। तो क्लच पेडल पे पैर रख के जब ट्रैक्टर चलता है और फ्री प्ले अगर बहुत कम है तो वो हमेशा डिसएंगेज कंडीशन में क्लच हाँ, चलेगा और क्लच पेडल बहुत जल्दी ख़राब होने के चांसेस होते हैं और पावर भी ट्रैक्टर में सही तरीके से नहीं मिलता है, ठीक है। दूसरी चीज़ है, अगर ये क्लच पेडल का फ्री प्ले बहुत ज़्यादा हो गया तो क्लच सही तरीके से डिसएंगेज नहीं होगा, वो एंगेज ही रहेगा और गियर डालने के लिए आपको दिक्कत आ सकती है, क्योंकि पावर सही तरीके से डिसएंगेज नहीं होगा तो गियर आवाज़ करते हैं और गियर टूटने के भी चांसेस रहेंगे और पावर भी सही तरीके से ट्रैक्टर में हम लोगों को नहीं मिलता है, क्लच में समस्या आएगी। तो इस आपको क्या करना है कि जो कंपनी रिकमेंडेड होता है, मैंने बस आपको ये आइडिया दिया है कि किस तरीके से इसको मेज़र किया जाता है।
कंपनी जो कंपनी रिकमेंडेड रहेगा फ्री प्ले वो आपको आ, किसी भी कोई भी ट्रैक्टर है आपको पास वो रिकमेंडेड फ्री प्ले आपको सेट करके ही ट्रैक्टर को चलाना है, तो समस्या ही नहीं आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।